तो हेलो दोस्तों, मैं चिराग वापस आपके साथ आ चुका हूँ ये बार क्या practice set 18 लेके। practice set 18 चालू करने से पहले कुछ ज्ञान की बातें जो practice set 18 को खत्म कर देगी। practice set 18 में दो ही क्वेश्चन एकदम सिंपल डायग्राम को देख के करने का है, बट कुछ ज्ञान की बातें हैं जो इसमें अप्लाई होने वाली। ज्ञान की बातें क्या है? ज्ञान की बातें अपोजिट रेस के बारे में। अपोजिट रेस समझो ये एक पॉइंट है, एक रे इधर गया, रे तो पता होगा ना, इसको रे बोलते हैं। एक साइड पॉइंट एक साइड ये, मतलब ये, ये डायरेक्शन में आगे बढ़ेगा, पीछे नहीं आएगा। रे अपोजिट रे, इसका अपोजिट क्या होगा? इधर पे होगा। समझो इधर पे एक्स है, ये हो गया वाई, ये हो गया जेड। तो अगर पूछेंगे ये दोनों में से अपोजिट रेस के पेयर बताओ तो क्या बोलोगे? Ray X Y and ray X Z are opposite ray. वही अगर इसको ऊपर दे दो, इधर पे समझो ए जा रहा है, इसका अपोजिट क्या होगा? ये अपोजिट रे हो जाएगा। तो अपोजिट रे बोलोगे और अपोजिट रे के पेयर बताओ तो क्या हो जाएगा? Ray X A and ray X B. और अपोजिट रे को दो अपोजिट रे क्या बना रही है देखो, पूरा एक्स एक्स बोल रहा हूं, जेड वाई ले लो, ये पूरा जेड वाई है, क्या है? जेड वाई। अगर हम पूरा जेड वाई दो अपोजिट रे को, इधर पे एक्स भी है, बीच में एक्स है, अगर दो हम अपोजिट रेस को ज्वाइन करते हैं, अपोजिट रेस लेते हैं, तो क्या बनाता है? लाइन बनाता है। लाइन क्या बनाता है? लाइन। देखो दिख रहा है ना, दोनों साइड एरो, दोनों साइड बढ़ेगा, क्या बनता है? लाइन बनता है। हमेशा याद रखना अपोजिट रेस अगर ज्वाइन होते हैं, अपोजिट अगर दो अपोजिट रे है तो क्या बनाता है? लाइन बनाता है। इतना याद रखना। और अपोजिट रेस आपको मिलता था क्या होता है, खाली याद रखना, दो अपोजिट रेस क्या बनाते हैं? लाइन बनाते हैं। अगर आपको इतना पता चल गया तो बस हो गया, इतनी ही ज्ञान की बातें है practice set 18 को उड़ाने के लिए। practice set 18 क्या है? Name the pair of opposite rays in the figure alongside. ये फिगर है, इसमें अपोजिट रेस क्या है? ये बीच वाला पॉइंट ले लो, पी, पी को पकड़ लिया, पी के ये साइड जा रहा है, नीचे कौन सा जा रहा है वो देखो, ये साइड कौन सा रहा है, ये साइड कौन सा जा रहा है वो देखो। एक ये हो गया, इसका अपोजिट क्या हो जाएगा? इसका अपोजिट ये हो जाएगा, इसका अपोजिट ये वाला हो जाएगा, हो गया। बस यही तो लिखने का हमको। क्या लिख देंगे? चलो फर्स्ट वन, फर्स्ट वन क्या है? क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का आंसर इधर पे लिख रहा हूँ। Name the pair of opposite rays in the given figure. क्या लिखने के? Name the pair of opposite rays in the given figure लिख देंगे इधर पे। अपोजिट रेस, अपोजिट रेस कौन कौन सी है? रे पहला ये वाला लेते हैं, ये वाला क्या है, रे PT and रे पीटी का अपोजिट पीएन लिख दिया, मतलब ये वाला पूरा खत्म हो गया। अब, अब कौन सा लेंगे, अब लेंगे ये वाला, इसका अपोजिट ये, तो क्या हो जाएगा रे PL and ray PM, हो गया, दो ही पेयर है। और आपको दिख रहा है तो प्लीज कमेंट डाउन, मेरे को तो नहीं दिख रहा है तो मैंने इतना दो लिख दिया। अब सेकेंड वन, सेकेंड क्वेश्चन क्या है, are the ray PM and PT opposite rays, give reason for your answer. अब रे पीएम किधर है, पीएम ये वाला है, एक मिनट आपको इधर पे अच्छे से दिख रहा नहीं रहेगा, मैं रेड वाला यूज करता हूँ। पीएम ये वाला है, पीटी ये वाला है, मतलब एक रे तो ऐसा है, ये पी है और एक दूसरा ये टी है। क्या बोला है, are the ray P M and P T are opposite rays. ये क्या अपोजिट है, क्या अपोजिट है? नहीं है। अपोजिट कब होता, जब इसके सामने ऐसा रहता या इसके सामने ऐसा रहता। ऐसा है क्या कुछ? नहीं है, ये ऐसा है, तो अपोजिट रेज है क्या? नो। तो अपन इधर पे पहला आंसर लिख देते हैं, एक का आंसर क्या है पूछा है, are P M and P T opposite rays? No. Ray P M and ray P T are not opposite rays. ये तो हमने लिख दिया अपोजिट रेस नहीं है, बट इसका रीजन भी है, give reason for your answer. मैंने बताया था अगर अपोजिट रेस रहेगा तो क्या फॉर्म करता है, क्या फॉर्म करता है, लाइन फॉर्म करता है। ये लाइन फॉर्म कर रहा है क्या? ये देखो, ये एक ऐसा है, एक ये ऐसा है, ये लाइन फॉर्म कर रहा है क्या? नहीं कर रहा है। रीजन में क्या लिखेंगे, they do not form a line. वो लाइन फॉर्म नहीं कर रहे हैं, इसके लिए वो अपोजिट रेस नहीं है। एकदम सिंपल। practice set 18 इधर ही खत्म होता है भाई, इतना ही है practice set 18 में। हाँ इतना ही है। क्या था इसमें, बस अपोजिट रेस था। अगर अपोजिट रेस रहेगा तो क्या लाइन फॉर्म करेगा, बस इतना याद रखने का है। और हमने उसके हिसाब से प्रैक्टिस सेट खत्म कर दिया। होप करता हूँ आपको अच्छा लगा रहेगा, तो अच्छा लगा तो लाइक करो, कमेंट करो, शेयर करो और अपना प्यार Giri Tutorials के साथ बनाए रखना। Thank you, thank you so much.